होली मनाने का कारण क्या है, होलिका दहन क्यों मनाया जाता है, इसके पीछे क्या कारण है। जो हमारी माता बहन होली का पूजन करती हैं, वह होली पूजन करने का शुभ मुहूर्त कितने बजे रहेगा, होलिका दहन का शुभ मुहूर्त कितने बजे रहेगा, इस साल होली के बाद कौन-कौन सी राशि वाले लोग मालामाल होने वाले हैं और कौन-कौन सी राशि वाले वाले लोगों को बहुत नुकसान होने वाला है, रहने वाला है, यह जानकारी मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से विस्तृत रूप से देने वाला हूं। कहते हैं अध जल गगरी छलकत जाए, अधूरा ज्ञान हमेशा नुकसानदायक होता है। इसीलिए आप वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करें और जानकारी को पूरी सुनें। तो होली मनाने का कारण क्या है? होली हिरण्यकश्यप के कहने पर होलिका, जो उसकी हिरण्यकश्यप की बहन थी होलिका, अपने भतीजे प्रहलाद को मारने के लिए अपनी गोद में बिठाकर आग में प्रवेश कर गई, किंतु भगवान विष्णु की कृपा से तब भी भक्त प्रहलाद बच गया और वह होलिका जल गई। तभी से बुराई पर अच्छाई की जीत के रूप में होलिका दहन होने लगा, ये त्यौहार मनाया जाने लगा। होली कब मनाई जाती है? होली हर साल फाल्गुन माह की पूर्णिमा तिथि को मनाई जाती है, जो कि इस साल 2024 में 24 मार्च रविवार को मनाई जाएगी। पूर्णिमा तिथि 24 मार्च 2024 को प्रातः नौ बजकर पचपन मिनट से प्रारंभ हो जाएगी, जो कि अर्धरात्रि बारह बजकर तीस मिनट पर समाप्त हो जाएगी। पूर्णिमा तिथि जब प्रारंभ होगी उसी समय से भद्रा काल भी, भद्रा भी लग जाएगी, जो कि भद्रा रात्रि ग्यारह बजकर तेरह मिनट तक रहेंगे। ये भद्रा क्या होते हैं इसके बारे में आपको जानकारी देने जा रहा हूँ। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार भद्रा भगवान सूर्य और छाया की पुत्री और शनिदेव की बहन मानी जाती है। भद्रा अपने भाई शनिदेव की तरह भद्रा का स्वभाव भी बहुत कठोर माना जाता है। वह हर शुभ कार्य में बाधा डालती है। ब्रह्मा जी ने उन्हें नियंत्रण करने के लिए पंचांग के प्रमुख अंग विष्टिकरण में स्थान दिया था। उन्होंने कहा था कि भद्रा लगी होने पर कोई भी शुभ कार्य करना वर्जित है, वर्जित माना जाएगा, लेकिन भद्रा के पश्चात उस कार्य को किया जा सकेगा। हालांकि भद्रा के वक्त तंत्र मंत्र की पूजा और कोर्ट कचहरी का कोई काम करना अशुभ नहीं माना जाता है, लेकिन भद्रा काल में शादी विवाह, रक्षाबंधन, होलिका दहन जैसे शुभ कार्य करने को मना होता है। भद्रा स्वभाव से बहुत ही कठोर और उदंडी थी, तो उनकी हरकतों से तंग आकर ब्रह्मा जी ने उन्हें श्राप दिया था कि जो भी भद्रा काल में कोई शुभ कार्य करेगा उसे मुश्किलों का सामना करना पड़ेगा और उसे अशुभ परिणाम प्राप्त होंगे।
होली पूजन का जो शुभ मुहूर्त है, इस साल होलिका दहन का जो शुभ मुहूर्त है, जो हमारी माता बहन होली पूजन के लिए जाती हैं तो पहले प्रदोष काल में इसकी पूजा को करना उचित होता है। होलिका की पूजा के लिए आप शाम छः बजकर पैंतीस मिनट से रात नौ बजकर इकतीस मिनट तक कर सकते हैं। ये पूजा के लिए शुभ मुहूर्त है, मतलब कि 24 मार्च 2024 रविवार के दिन शाम छः बजकर पैंतीस मिनट से नौ बजकर इकतीस मिनट तक पूजा का समय रहेगा। आप पूजा कर सकते हैं। होलिका दहन पर पूजा कैसे करें? होलिका पूजा से पहले भगवान नरसिंह और फिर भक्त प्रहलाद का ध्यान करके मन ही मन में उनको प्रणाम करें। उसके बाद उन्हें चंदन, अक्षत और फूल सहित पूजा सामग्री चढ़वाकर चढ़ाकर नमस्कार करें। इसके बाद होली की पूजा करें। पूजा करते समय पूर्व या उत्तर की दिशा की तरफ अपना मुख करके बैठें। इसके बाद होलिका पर जल अर्पित करना चाहिए। उसके बाद हल्दी, कुमकुम, अक्षत अर्पित करना चाहिए। होलिका की पूजा के समय सात तरह के पकवान चढ़ाएं। इसके बाद होली की पाँच या सात परिक्रमा लगाना चाहिए। इस दिन घर के सभी लोग होलिका दहन जरूर देखना चाहिए। इससे मन की नकारात्मकता का भी दहन होता है और आपको दैवीय शक्ति प्राप्त होती है। दर्शकों, मैं आपको बताने जा रहा हूं कि ये होलिका है कौन। असुर राजा की बहन होलिका को भगवान शंकर से ऐसी चादर मिली थी जिसे ओढ़ने पर अग्नि उसे जला नहीं सकती थी। होलिका उस चादर को ओढ़कर प्रहलाद को गोद में लेकर चिता पर बैठ गई। देवयोग से वह चादर उड़कर प्रहलाद के ऊपर गिर गई, जिससे प्रहलाद की जान बच गई और होलिका जल गई। होलिका दहन की राख से ये उपाय करें, साथ ही वास्तु दोष भी दूर होता है। इसके अलावा अगर आप धन धान्य पाना चाहते हैं तो होलिका दहन की राख लेकर आएँ। फिर एक सात छेद वाला सिक्का और होलिका दहन की राख को एक लाल रंग के कपड़े में बांधकर उसे अपनी तिजोरी में रख दें। ऐसा करने से आर्थिक संकट दूर होगा और धन प्राप्ति के नए रास्ते खुलेंगे। दर्शकों, जो होलिका दहन का शुभ मुहूर्त है वह 24 मार्च को रात्रि ग्यारह बजकर चौदह मिनट से लेकर देर रात्रि बारह बजकर बीस मिनट तक रहने वाला है।
दर्शकों, होली से पड़ने वाले राशियों के प्रभाव इस तरह से रहेंगे। मेष राशि वालों के लिए इस साल की होली आपकी राशि के लोगों के लिए धन लाभ करने कराने वाली साबित होगी। आपके बिजनेस में बढ़ोतरी होगी और आप काम के विस्तार के बारे में सोच सकते हैं। इस दिन आपका मन उदार होगा और दिल खोलकर दूसरों की मदद करेंगे। वृष राशि वालों के लिए होली पर बनने जा रहे इन शुभ योगों से वृषभ वाले जीवन में सकारात्मक बदलाव पाएंगे। बिजनेस में धन लाभ के योग बन रहे हैं। नौकरी में पद प्रतिष्ठा प्राप्त होगी। रुका हुआ धन भी प्राप्त हो सकता है। मिथुन राशि वालों के लिए यह साल आपको कुछ नया करने या कुछ ऐसा हासिल करने के लिए प्रेरित करेगा जिसकी आप कई वर्षों से योजना बना रहे हैं। इस वर्ष आप विशेषकर मई के बाद भी अवधि में विदेशी यात्राओं पर जा सकते हैं। यह आपके साथी, जीवन साथी और परिवार के सदस्यों के साथ आपके संबंधों के लिए एक अच्छा वर्ष रहेगा। कर्क कर्क राशि वालों के लिए रंगों की होली आपके जीवन में खुशहाली के कई रंग लेकर आने वाली है। एक और काम में सफलता से आपका मन काफ़ी खुश होगा तो दूसरी ओर घर में आनंद का माहौल रहेगा। सिंह राशि वालों के लिए होली पर रहें सावधान, कोई कीचड़ आपके मुंह पर मल सकता है। आज आपके हाथ एक खजाना लगने वाला है, इसीलिए आप सुबह उठने से पहले और रात को सोने के बाद कुछ काम करें। पानी से ज़्यादा ना खेलें, जुकाम हो सकता है। कन्या राशि वालों के लिए आपकी राशि में ही संचार कर सकता है। फलस्वरूप चंद्रमा आपकी ही राशि में संचार कर रहा है कन्या राशि वालों के लिए। फलस्वरूप एक बार आपको बिना भांग पिए ही नशा ज़्यादा चढ़ जाएगा। होली का रंग दोगुना होगा। होली खेलें मगर ध्यान से और अगल बगल वालों को भी ध्यान रखें। तुला राशि वालों के लिए आज कोई आपका रंग छीनकर आप ही का मुंह लाल पीला कर देगा। आज आप ज़्यादा बढ़ चढ़कर होली ना खेलें, सीमित दायरे में ही होली खेलें, वरना और का झटका धीरे से लग सकता है। इधर उधर ना झांकें, गुब्बारा मुंह पर फट सकता है। वृश्चिक राशि वालों के लिए इस बार ग्रह गोचर आपके पक्ष में है। इस बार आपको रंग खरीदने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि दूसरों के द्वारा लाए हुए रंग को आप लगाने से सफल रहेंगे। आज ग्रह नक्षत्र आपके पक्ष में है, कोई खतरा नहीं है। धन राशि वालों के लिए चंद्रमा आपकी राशि में कर्म स्थान पर संचार कर रहा है, जिसके फलस्वरूप जितना करेंगे कर्म अर्थात जितना लगाएंगे रंग उतनी होली पर मिलेंगे मौज मस्ती। आज जो सोच रहे हैं उस काम में सफलता अवश्य मिलेगी। मकर राशि वालों के लिए भाग्य आज आपका साथ देगा। अगर आप न रंग लगवाना चाहें तो आपको कोई भी रंग नहीं लगा सकता, परंतु आपका रंग दूसरों को अवश्य बांट दीजिएगा, क्योंकि जितना आप देंगे उतना ही आपके पास लौट कर वापस आएगा। कुंभ राशि वालों के लिए आज आप गुब्बारों की मार से बचें, होली पर रहें सावधान, क्योंकि अष्टम चंद्रमा के कारण आप कहीं पर फिसल कर गिर सकते हैं। आज का दिन आपके लिए ठीक नहीं, आपके घर के बाहर कोशिश करें निकले नहीं। मीन राशि वालों के लिए किसी प्रिय व्यक्ति के साथ हाथ की आज आपकी प्यार भरी पिटाई होगी। इस बार की होली बचकर खेलें। शत्रु आप पर गुब्बारा की बौछार कर मुंह काला करने को तत्पर खड़े हैं। आज घर के किसी भी कमरे में छुपेंगे तो भी आपके दोस्त रिश्तेदार आप पर रंग अवश्य डालेंगे। इस तरह से होली पर इन राशियों पर प्रभाव रहेगा, भाव रहेगा। अगर आपको हमारी यह वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको शेयर करें और कमेंट करके बताएं कि आपको कैसा विचार लगे। और दर्शकों, मैं आपको अगली वीडियो में बताने वाला हूं कि जो 25 मार्च 2024 को उपच्छाया चंद्र ग्रहण लग रहा है, वह उपच्छाया चंद्र ग्रहण कहाँ-कहाँ दिखाई देगा, किस-किस राशि पर क्या-क्या प्रभाव डालने वाला है। तो अभी तक आपने हमारे इस YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब करें, जिससे कि आने वाला नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो सके, क्योंकि जो आने वाली वीडियो है वह बहुत महत्वपूर्ण वीडियो है। उपच्छाया चंद्र ग्रहण अब की बार किन किन राशियों को नुकसान पहुंचाने वाला है और किन किन राशियों को फायदा देने वाला है। मैं विदा लेता हूं। राधे राधे, जय श्री राधे।